भानु सूर्य, कारू कारीगर, अंशु किरण, सिंधु समुद्र या नदी, शंभु शिवजी, जिष्णु विजयशील, ऋतु यज्ञ, साधु संत या महात्मा, शंकु नुकीला पदार्थ, स्नायु पुट्ठा या रग, गुरु अध्यापक, विष्णु विष्णुदेव, तरु पेड़, मरु रेगिस्तान, शत्रु दुश्मन, मृत्यु मौत, बाहु भुजा, लड्डू लड्डू या पेड़ा, शांतनु भीष्म पितामह के पिता। इन्हीं शब्दों से अब इनके आगे हम वाक्य बनाएंगे। गुरु पाठशालां गच्छति, गुरु अध्यापक पाठशाला जाते हैं। भानु अंशु पश्य, अंशु मतलब किरण, भानु सूर्य, अंशु किरण, पश्य देख, सूर्य की किरण देख। सिंधु जलम आनयति, सिंधु नदी से जलम जल पानी आनयति लाता है, सिंधु नदी से जल लाता है। मरो देशे जलम नास्ति, मरो देशे मतलब जो रेतीले देश होते जहाँ पर रेत ज़्यादा होती है, जलम नास्ति जल नहीं है। मृत्यवे किम दास्यति, मृत्यवे मतलब मृत्यु के लिए, किम क्या, दास्यति दोगे। शत्रु पश्यसि किम, शत्रु मतलब दुश्मन को, पश्यसि देखते हो, किम क्या, शत्रु को देखते हो क्या। शांतनु राजा आसीत, शांतनु राजा थे। शांतनु ना ऋतु समाप्ता, शांतनु ना शांतनु ने ऋतु यज्ञ समाप्ता समाप्त किया। शंभुना राक्षसो हता, शंभुना शिवजी ने राक्षसों राक्षसों को हता मतलब मारा। साधुना उपदेशा कृता, साधुना साधु ने उपदेशा उपदेश कृता मतलब दिया या किया, साधु ने उपदेश किया। तरो फलम पतितम, तरो पेड़ से, फलम फल, पतितम गिरते हैं, पेड़ से फल गिरते हैं।
अब इसके आगे कुछ संस्कृत में वाक्य दिए हैं, इनको आपको खुद से हिंदी में बनाना है। जैसे सा तम मार्ग पश्यति पश्यति सा वह तम ये मार्ग पश्यति, वह ये मार्ग देखता है। इसी प्रकार सा कदापि न तुष्यति पुष्पम आनयति पुष्पे पुष्पम जले पतितम। इस प्रकार यहाँ से लेकर यहाँ तक जितने भी संस्कृत के वाक्य हैं इनकी आपको हिंदी बनानी है। उसके बाद ये है वाक्य हिंदी में, इनको आपको संस्कृत में बनाना है। वह आँख से देखता है, वह बालक कैसे गया।